नमस्कार दोस्तों, amitsir की क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों, इसके पहले हमने दो लेक्चर्स लिए हैं। पहले लेक्चर में हमने ये देखा कि कीबोर्ड का इस्तेमाल टैली में कैसे किया जाए, कुछ शॉर्टकट कीज़ हमने आपको लिखवा के दी है और इसके अलावा हम लोगों ने ये डिस्कस किया है कि टैली सॉफ्टवेयर जो है उसको ओपन कैसे किया जाए और क्लोज कैसे किया जाए तथा अल्टर डब्लू अल्टर आई इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल कैसे किया जाए। हमने ये भी सीखा कि टैली का जो लेआउट होता है, टैली सॉफ्टवेयर का जो डिज़ाइनिंग है, उसके जो अलग-अलग हिस्से हैं वो कौन से हैं। तो कुल मिला के दोस्तों दो लेक्चर्स हो चुके हैं, ये हमारा तीसरा लेक्चर है और आज इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि बाकी की जो शॉर्टकट कीज़ है जो आपको फर्स्ट लेक्चर में लिखा के दी थी उनको कैसे यूज़ किया जाए, और हम ये भी देखेंगे कि टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएशन कैसे किया जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा तीसरा लेक्चर कंपनी क्रिएशन। इसके लिए आप सबसे पहले टैली के आइकॉन को क्लिक करेंगे और दोस्तों पिछली बार मैंने आपको ये बताया था कि हम एंटर करके टैली सॉफ्टवेयर शुरू कर सकते हैं। आज मैं आपको एक दूसरा ऑप्शन बता देता हूं जहां पे हम माउस की मदद से टैली सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे। इसके लिए आप राइट क्लिक कीजिए और राइट क्लिक करने के बाद जस्ट ये ओपन ऑप्शन पे जाके इसको क्लिक कर दीजिए। तो इस तरीके से भी टैली सॉफ्टवेयर जो है उसको ओपन किया जा सकता है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों टैली सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। हम यहाँ पे माउस की ही मदद से आके इस विंडो को मैक्सिमाइज कर देंगे। और दोस्तों याद है ना आपको, भूले तो नहीं, आपको टैली के अंदर जाना है तो कौन सी कमांड यूज करना है, अल्टर डब्ल्यू अल्टर आई। तो इस कमांड को यूज करते ही दोस्तों हम टैली सॉफ्टवेयर के अंदर आ चुके हैं। अब हम ये सीखेंगे कि कंपनी क्रिएट कैसे की जाए। तो दोस्तों अब मैं उसकी पाथ आपको समझा रहा हूं। अब ये पाथ क्या है, पाथ यानी रास्ता।
जब भी आप टैली सॉफ्टवेयर या कोई भी सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल करते हो तो उसमें कई सारे ऑप्शन से होके हमको गुजरना पड़ता है। तो वो जो कई सारे ऑप्शन हैं उसको हम पाथ कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपको एक शहर से दूसरे शहर जाना है, तो आप देखते हैं ना कि जब बस एक शहर से दूसरे शहर निकलती है तो बीच-बीच में वो कुछ गांवों को कवर करते हुए चलती है। बीच-बीच में वो स्टॉप लेती है, छोटे-छोटे गांव आते हैं, उसमें से भी यात्री चढ़ते हैं और फिर वो अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंचती है। तो ये क्या हुआ? पाथ हुआ, सिटी ए से लेके सिटी बी तक का रास्ता। वैसे ही दोस्तों, हमको अगर कोई ऑप्शन एग्जीक्यूट करना है तो उसके लिए हमको उसकी पाथ पता होना जरूरी है। दोस्तों, हम पहले टैली में प्रैक्टिकल करेंगे। प्रैक्टिकल करके मैं आपको जो अलग-अलग पाथ है वो समझाऊंगा और उसके बाद दोस्तों मैं आपको वो लिखवा के भी दूंगा। तो चलिए, अभी हम गेटवे ऑफ टैली पे है। टॉपिक का नाम है कंपनी क्रिएशन। तो दोस्तों पहले कंपनी क्रिएशन का कॉन्सेप्ट आपको समझा देता हूँ। दोस्तों कंपनी क्रिएशन का मतलब है कि आप अकाउंटेंट हैं, आप लोगों की अकाउंटिंग कर रहे हैं, आप लोगों का हिसाब किताब टैली में मेंटेन कर रहे हैं। तो स्वाभाविक बात है आपका कोई एक क्लाइंट तो नहीं होगा, कई सारे क्लाइंट आपके होंगे। तो आपके जो अलग-अलग क्लाइंट्स हैं जिनके लिए आप अकाउंटिंग कर रहे हैं, तो सबकी अकाउंटिंग कोई एक फाइल में तो आप करेंगे नहीं, सबकी अकाउंटिंग अलग-अलग सेपरेट सेपरेट फाइल में होंगी। तो ये जो अलग-अलग फाइल बनाई जाती है अपने क्लाइंट के हिसाब से, तो उसे ही हम टैली में कंपनी क्रिएशन कहते हैं। उसके लिए ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड फाइल क्रिएशन भी हम कह सकते हैं दोस्तों, कि हम जिसका भी हिसाब करना चाहते हैं हम उसके या उसके बिजनेस के नाम की एक फाइल टैली में ओपन करेंगे। और दोस्तों ये जो शब्द आप यहाँ देख रहे हैं ना, कंपनी, एक्चुअली कैसा होता है कि इस तरह के जो सॉफ्टवेयर होते हैं ना वो बड़ी-बड़ी कंपनियों में यूज़ होते हैं, परंतु टैली इतना सस्ता, इतना अच्छा, इतना आसान और इतना उपयोगी सॉफ्टवेयर है कि सिर्फ कंपनियां इसको यूज़ नहीं करती, आजकल तो हर कोई टैली सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करता है। टैली सॉफ्टवेयर को बनाने वाले जो व्यक्ति थे, जिनका ये पूरा आइडिया है, माहेश्वरी जी, वो हमेशा एक बात कहा करते थे। वो कहते थे there are two types of business, one who use Tally and another who will use Tally. मतलब दोस्तों, टैली यूज़ करने के सिवा हमारे पास कोई रास्ता है ही नहीं, क्योंकि जितना आसान, जितना सुव्यवस्थित तरीके से टैली में काम होता है, उतना शायद ही किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में होता होगा। तो बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। तो मैं आपको ये समझा रहा था कि कंपनी ये एक प्रकार का बिजनेस मॉडल है। जब बड़े-बड़े लेवल पे काम किया जाए तो हम कंपनी काइंड ऑफ मॉडल जो है उसको यूज़ करते हैं। तो छोटा बिजनेस हो तो वहाँ कंपनी थोड़ी होती है, वहाँ तो एक व्यक्ति प्रोपराइटर होता है और वो अपना सोल ट्रेडिंग बिजनेस अकेले दम पे अपना बिजनेस चलाता है। थोड़ा बहुत बिजनेस बड़ा हो जाए तो पार्टनर्स मिल जाते हैं, तो पार्टनरशिप फर्म खोल ली जाती है। तो दोस्तों, इस तरह के जो बिजनेस है वो अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, छोटे बड़े, सोल ट्रेडिंग हो सकती है, पार्टनरशिप हो सकती है, कंपनी भी हो सकती है। तो दोस्तों, बेसिकली कंपनी क्रिएशन से आप ये मतलब ना निकालें कि ये सॉफ्टवेयर सिर्फ कंपनियों के लिए है। दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर छोटे बिजनेस से लेके तो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री तक इस्तेमाल होने वाला सॉफ्टवेयर है। तो जब हम टैली सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं, जब हम टैली सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, तो हमको पाथ पता होनी चाहिए। तो पहला, हम कंपनी क्रिएट करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमको कहाँ आना है? गेटवे पे। तो हमारा पहला स्टेशन जहाँ से हमारी गाड़ी चली वो है gateway, G O T, gateway of Tally. अब गाड़ी आगे बढ़ी तो हमारी गाड़ी आगे बढ़ेंगी शॉर्टकट कीज की मदद से। तो हमारी अगली जो शॉर्टकट की है वो है अल्टर एफ थ्री। तो देखिए दोस्तों, आपकी नज़र कंप्यूटर की स्क्रीन पे होनी चाहिए और मैं यहाँ से प्रेस कर रहा हूँ अल्टर एफ थ्री। देखा आपने क्या हुआ? नहीं, हम्म, कहीं और ध्यान था आपका, कोई बात नहीं, चलिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। अभी मेरे को बाहर आना है तो आप जानते हैं ना बाहर आने के लिए क्या करेंगे। बाहर आने के लिए हम एस्केप बटन का इस्तेमाल करेंगे। ये मैं आ गया बाहर, बाहर यानी कहाँ, तो मैं आ गया गेट पे, गेटवे ऑफ टैली पे। तो फिर से पाथ रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान दीजिए। Gateway of Tally, G O T, हम इसके लिए शॉर्ट फॉर्म यूज करेंगे। गेटवे से आपको कंपनी इन्फो में जाना है तो शॉर्टकट की आप अपने कीबोर्ड पे से प्रेस करेंगे, नजरें आपकी कंप्यूटर के स्क्रीन पे होनी चाहिए। अल्टर एफ थ्री, अल्टर को दबा के रखो और एफ थ्री। तो आप देखेंगे दोस्तों, हम गेटवे ऑफ टैली से, ये देखिए गेटवे ऑफ टैली से कहाँ आ गए, कंपनी इन्फो मेनू में। यहाँ कंपनी के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएँगी।
फिलहाल हमको ज़रूरत किसकी है? क्रिएट कंपनी ऑप्शन की। तो ये क्रिएट कंपनी ऑप्शन तक आने के लिए बार-बार माउस पे हाथ नहीं ले जाएंगे, आप माउस का इस्तेमाल कम से कम करेंगे और आप कीबोर्ड का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे। तो करना क्या है दोस्तों, एरो कीज मैंने बताई थी, आपको याद होगा। फर्स्ट लेक्चर जिन लोगों ने अटेंड किया उनको सबको याद होगा, जिन्होंने अटेंड नहीं किया वो क्या करेंगे, तो वो इस वीडियो को दोबारा देखेंगे। तो दोस्तों एरो की की मदद से, डाउनवर्ड एरो की की मदद से मैं नीचे आ गया, फिर नीचे आ गया। तो आप देख रहे हैं मैं अपने क्रिएट कंपनी ऑप्शन पे पहुंच चुका हूं। तो पाथ याद कीजिए, सबसे पहले हम कहाँ थे? गेटवे पे थे। गेटवे से यहाँ आने के लिए क्या किया, तो कंपनी इन्फो में आने के लिए हमने अल्टर एफ थ्री इस की का इस्तेमाल किया। उसके बाद एरो की की मदद से दोस्तों हम एरो की की मदद से क्रिएट ऑप्शन पे आ गए, क्रिएट कंपनी। फिर आपको याद है मैंने आपको बताया था कि टैली में अंदर अंदर जाना है तो उसके लिए एंटर बटन का इस्तेमाल करेंगे। तो अब मुझे जाना है ना क्रिएट कंपनी के लिए, मुझको कंपनी क्रिएट करनी है, मुझको फाइल बनानी है, मेरे को अपने उस क्लाइंट के नाम से हिसाब किताब लिखना है जिसने मुझको अकाउंटिंग का काम दिया है। तो अब मैं दोस्तों एंटर की बटन दबा रहा हूँ। कौन सी? एंटर। आपकी नज़र कंप्यूटर की स्क्रीन पे होनी चाहिए। आप देख सकते हैं एंटर बटन दबाते ही मेरे सामने इस तरह का एक विंडो ओपन हो गया है। अब इस विंडो में आप देखिए, सबसे पहले हमको नाम लिखना है उस कंपनी का या उस ऑर्गेनाइजेशन का या उस व्यक्ति का या उस सोल ट्रेडर का या फिर उस पार्टनरशिप फर्म या उस कोऑपरेटिव सोसाइटी का जिसके लिए हम अकाउंटिंग करना चाहते हैं। अब इमेजिन कीजिए कि आप मेरे ही लिए अकाउंटिंग करना चाहते हैं, तो मैंने आपको कहा कि अकाउंटिंग करने के लिए आप मेरे नाम की एक फाइल ओपन कर लो। तो आपने फाइल ओपन कर ली, अमित साहू सर्स ccci। ccci हमारे इंस्टीट्यूट का नाम है, कंप्लीट कॉमर्स कोचिंग इंस्टीट्यूट। तो आपने Amit Sahu sir ccci इस नाम से एक फाइल यहाँ पे ओपन कर ली, देन एंटर किया। एंटर करने के बाद में हमने यहाँ पे डाला एड्रेस, पता डालेंगे, ये पता डाला, पता लिखा हमने नियर अष्टभुजा मंदिर। फिर अगली लाइन पे आने के लिए एंटर किया। एंटर करने के बाद हमने पते की अगली लाइन डाली, बिहाइंड डॉक्टर बोरकर्स हॉस्पिटल। फिर एंटर किया। फिर आप देखिए अगली लाइन डालेंगे धंतोली, जिस एरिया में हम रहते हैं वो है धंतोली, और सिटी का नाम डाल देंगे। सिटी है wardha, W A R D H A. फिर एंटर करेंगे, पिन कोड डाल देंगे। पिन कोड है 442001। स्टेट है महाराष्ट्र, देश है इंडिया, और पता हुआ पूरा। तो आप देख रहे हैं हमने फुल डिटेल एड्रेस डाल दिया। दोस्तों इन सब चीज़ों का सिग्निफिकेंस क्या है? तो सिग्निफिकेंस ये है कि फाइल क्रिएट करते समय आप अपने कस्टमर की, अपने क्लाइंट की पूरी डिटेल्स ले लो। क्या पता कब कौन सी इंफॉर्मेशन का काम पड़े, इसलिए हम ये नाम, पता, फ़ोन नंबर ये सब पूरा डिटेल में डालने की कोशिश करते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि भाई उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेनेटरी फॉर्म में रखा जाए ताकि कभी भी रेफरेंस लिया जा सके। तो देख रहे हैं आप, मैंने अपना पता पूरा डाल दिया, Amit Sahu sir C C C I, near Ashtabhuja Mandir, behind doctor Borkar's hospital, Dhantoli, Wardha, pin code Maharashtra, India. Then दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं अभी कंट्री में यूके सिलेक्टेड है, हमको तो इंडिया चाहिए। अब ये लिस्ट है, इसमें पूरे विश्व में जो जो भी देश में टैली काम करता है उन सब देशों के नाम हैं। हम इंडिया का आई प्रेस करेंगे और मैंने कहा कि माउस का इस्तेमाल कम से कम, कीबोर्ड का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा। तो एरो की की मदद से हमने इंडिया सिलेक्ट कर लिया, एंटर बटन दबाई तो आप देख रहे हैं कंट्री में इंडिया आ गया। और जैसे ही इंडिया आया आप देख पा रहे हैं कि इंडिया की सारी स्टेट आ गई, सारे राज्य आ गए। अब हमारा राज्य महाराष्ट्र है जहां हम रहते हैं, तो यहाँ से हमने एम प्रेस किया और एरो की की मदद से हमने ले लिया महाराष्ट्र, प्रिय आमुचा महाराष्ट्र देशः। तो हमने ये महाराष्ट्र ले लिया। और उसके बाद दोस्तों हमने पिन कोड डाला, हालांकि ऊपर भी डाला है पर एक बार फिर 442 ज़ीरो ज़ीरो वन। और याद है आपको मैंने बताया था नम लॉक, कभी-कभी ये नंबर्स आते ही नहीं है, फिर स्टूडेंट बोलते हैं सर हमारे तो नंबर टाइप ही नहीं हो रहे। तो सिंपल है, नम लॉक की बटन ऑफ है, उसको दबाइए तो आपका ये नंबरिंग वाला जो सिस्टम है वो शुरू हो जाएगा। देन दोस्तों आगे बढ़े, देन डाला हमने टेलीफोन नंबर, तो ये हमारे इंस्टीट्यूट का ही हम डाल देते हैं zero nine eight two two nine four two two zero two. तो ये हमने फ़ोन नंबर डाल दिया। उसके बाद मैं मेरा मोबाइल नंबर डाल देता हूँ zero nine eight six zero two eight zero zero seven five. तो ये मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। उसके बाद दोस्तों फैक्स नंबर अगर कोई हो तो, ज़रूरी नहीं है कि हो, तो हो तो आप डालिए, नहीं तो रहने दीजिए। ईमेल आईडी डाल सकते हैं, ये हमने ईमेल आईडी डाल दिया C C C I wardha at the rate Yahoo dot com. Website अगर कुछ हो तो वो आप यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हैं। और दोस्तों मैं जो ये आगे आगे बढ़ रहा हूँ ना, तो ये मैं एंटर की बटन दबा के आगे बढ़ रहा हूँ। एंटर एंटर करेंगे, आगे आगे बढ़ेंगे। देन यह है फाइनेंशियल ईयर, जिस साल की आप अकाउंटिंग करना चाहते हैं वो साल यहाँ पे दिया हुआ है, तो वो है फर्स्ट अप्रैल फिफ्टीन। आपका जो भी साल हो, आप जिस साल की भी अकाउंटिंग कर रहे हो तो वो आप यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों ये एक ऑप्शन है जिसमें स्टूडेंट अक्सर गलती करते हैं, क्योंकि आदत नहीं होती ना ऑप्शंस पढ़ने की, पढ़े भी नहीं डाल देते। उनके दिमाग में होता है कि एक अप्रैल को ईयर शुरू हुआ, मतलब इकतीस मार्च को एंड हुआ, तो ऊपर में तारीख डाल दी एक अप्रैल और नीचे में डाल दी थर्टी फर्स्ट मार्च। लेकिन जरा ध्यान से पढ़िए क्या लिखा है। यहाँ लिखा है books beginning from, books beginning from मतलब ये बुक्स कब से लिखना शुरू की, हिसाब कब से लिखना शुरू किया। तो अगर मेरा फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से शुरू हुआ है तो ऑब्वियस बात है कि मैं हिसाब भी एक अप्रैल से ही लिखना शुरू करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एरिया है सिक्योरिटी कंट्रोल एरिया।
सिक्योरिटी कंट्रोल एरिया जो है दोस्तों, ये दिखा आपको सिक्योरिटी कंट्रोल, इस पे हम अलग से डिटेल में डिस्कशन करेंगे सिक्योरिटी कंट्रोल पे। तो फिलहाल तो आप इसको छोड़ दीजिए, इसका हमको कोई इस्तेमाल करना नहीं है। अब जितना इंफॉर्मेशन डालना था वो हमने डाल दिया। नीचे जो बेस करेंसी इंफॉर्मेशन है उसमें रुपीस वगैरह ऑटोमेटिकली इंडिया लेते से ही आ गया है, तो वहाँ पे कोई चेंज करने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो ये जो नीचे वाला एरिया है ना दोस्तों, ये बेस करेंसी इंफॉर्मेशन, यहाँ पे होता है कि आप जिस देश का अकाउंटिंग हिसाब किताब कर रहे हो तो उस देश की जो करेंसी है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल होती है। तो फिलहाल तो हमको इसका कोई काम है नहीं। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन हमको एक कंपनी क्रिएट करने के लिए ज़रूरी थी दोस्तों, वो सारी इंफॉर्मेशन हमने डाल दी। अब हम इसको करेंगे सेव। अब मैंने पहले ही आपको बताया कि अगर आप कोई दूसरा सॉफ्टवेयर यूज़ करते होंगे तो आप कंट्रोल एस की का इस्तेमाल करते होंगे दोस्तों सेव के लिए। अब उसे ज़रा भूल जाइए क्योंकि टैली में सेव करने के लिए ऑप्शन है control A, A for accept. मैं इस डेटा को एक्सेप्ट करना चाहता हूं तो कंट्रोल ए। तो आप देख रहे हैं जैसे मैंने कंट्रोल ए प्रेस किया तुरंत ये फाइल यहाँ सेव हो गई। और अभी आप देख रहे हैं दो फाइल ओपन स्टेटस में है, एक मैंने यूँ ही बनाई थी एफ और एक ये बनाई है अमित साहू सर ccci। अब दोस्तों ये अगर मैं एफ पे, अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा माउस का यूज़ करना है, यहाँ आप कीबोर्ड को यूज़ नहीं करेंगे। तो जैसे ही अगर मैं ये एफ पे गया, ये देखिए मैंने यहाँ क्लिक किया तो ये देख रहे हैं आप क्या हुआ, एफ नाम की फाइल एक्टिवेट हो गई। ये बोल्ड होना यानी एक्टिवेट होना। मैंने यहाँ क्लिक किया तो जैसे ही यहाँ क्लिक किया क्या हुआ दोस्तों, जैसे ही यहाँ क्लिक किया वैसे ही ये फाइल एक्टिवेट हो गई। और अभी हम कहाँ हैं, कंपनी इन्फो, और कहाँ से आए थे, गेटवे से। अब वापस गेटवे पे जाना है तो एस्केप बटन दबा देंगे दोस्तों। तो ये देखिए हम कहाँ आ गए, गेटवे पे। अब दोस्तों कंपनी क्रिएट तो कर ली, अब अगला कदम है इसको बंद करना। देखिए मैं शब्द क्या इस्तेमाल कर रहा हूं, बंद करना। इंग्लिश में इसे कहेंगे शट करना। जैसे दोस्तों दुकान खोलते हैं ना हम, रोज सुबह दुकान शुरू करते हैं शटर ऊपर, और रोज शाम को या रात को दुकान बंद करते हैं शटर डाउन। तो शट करना, तो शट करना यानी बंद करना। तो मुझको ये फाइल बंद करनी है तो क्या रास्ता है, मैंने आपको शॉर्टकट की लिखा के दी है। रास्ता है अल्टर एफ वन। तो ये अल्टर एफ वन प्रेस किया मैंने।
तो आप देख रहे हैं जैसे ही अल्टर F1 प्रेस किया, मेरे सामने ये लिस्ट ऑफ कंपनी आ गई। लिस्ट इसलिए कि अभी दो कंपनियाँ ओपन है। तो चलिए मैं ये F को यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट कैसे करना है दोस्तों? एरो की, माउस का उपयोग कम से कम, कीबोर्ड का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा। एंड F कंपनी पे आके मैंने जस्ट एंटर बटन प्रेस कर दी। तो आप देख रहे हैं यहाँ अभी तक दो कंपनियाँ खुली थी और अब क्या हुआ, एक ही बची है जो हमने अभी क्रिएट की है। अब यदि मैं अल्टर F1 बटन यूज करूँगा, शॉर्टकट की यूज करूँगा, तो तुरंत ये कंपनी बंद हो जाएँगी इमीडिएटली। अब वो आपको पहले की तरह लिस्ट ऑफ कंपनी नहीं दिखाएगा, क्योंकि लिस्ट ऑफ कंपनी इसलिए दिखाया था कि पहले दो कंपनियाँ शुरू थी तो चॉइस थी ना हमारे पास में कि किसको बंद करना है। पर अभी तो कोई चॉइस नहीं है, अभी तो हमारे पास में एक ही कंपनी है और उसी एक कंपनी को हम बंद करना चाहते हैं। तो उसके लिए कमांड है अल्टर F1। बस जैसी कमांड प्रेस करूंगा आपकी नज़रें कंप्यूटर की स्क्रीन पे होनी चाहिए, तुरंत कंपनी बंद हो जाएँगी। देखिए कंपनी हो गई बंद। बंद होने का मतलब क्या है कि फाइल सेव है, मैंने उस फाइल को बंद किया है, उस कंपनी को बंद किया क्योंकि उसमें अब मुझे काम नहीं करना। पर अगर मैं उस कंपनी को शुरू करना चाहता हूं तो वो रास्ता भी बड़ा आसान है। उसके लिए शॉर्टकट की है F1। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ F1। तो F1 की मैंने प्रेस की तो मेरे सामने ये पूरी लिस्ट आ गई। आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारी कंपनियाँ हमने बना के रखी है। अब इसमें से मुझको मेरी कंपनी चाहिए तो मैं जस्ट यहाँ पे नाम टाइप करूँगा। जैसी मैंने कुछ दो तीन अल्फ़ाबेट टाइप किए, मेरी कंपनी आ गई। ये दिख रही है आपको, अमित साहू सर ccci। तो ये जो कंपनी है इसको शुरू करने के लिए मैं एंटर की प्रेस करूँगा। मैंने आपको कहा था ना दोस्तों, टैली में अंदर अंदर जाना है तो एंटर, बाहर बाहर आना है तो एस्केप। तो एंटर किया तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कंपनी ओपन हो चुकी है। क्रिएट तो हमने पहले ही कर दी थी, अब ये ओपन हो चुकी है। अब दोस्तों हम इस कंपनी को ओपन करके देख चुके हैं, हम इस कंपनी को क्लोज करके देख चुके हैं, हम इस कंपनी को क्रिएट करके देख चुके हैं। अब एक ही चीज बची, वो है डिलीट करना। तो चलिए इसको डिलीट भी करके देख लेते हैं। अब डिलीट करने के लिए पाथ क्या है दोस्तों? देखिए फिर से ये पाथ वाला मामला आ गया। मैं जरा पुरानी पाथ आपको याद दिला दूं क्या थी। पुरानी पाथ थी कंपनी क्रिएट करने की। सबसे पहले गेटवे ऑफ टैली में गए, वहाँ से अल्टर F3 की का इस्तेमाल किया, उसके बाद में क्रिएट कंपनी ऑप्शन में गए, वहाँ डेटा फीड किया, कंट्रोल ए से सारी इंफॉर्मेशन सेव कर दी, कंपनी क्रिएट हो गई। अब हम इस कंपनी को डिलीट करेंगे। डिलीट करने में और शट करने में क्या अंतर है? शट करना यानी फाइल बंद की, उसको दोबारा खोला जा सकता है। डिलीट करना यानी आपने वो फाइल अपने कंप्यूटर में से, अपने पीसी में से या अपने डेस्कटॉप में से डिलीट कर दी। डिलीट यानी गई, अब वो मिलेंगी नहीं। तो डिलीट में और शट में अंतर होता है। अभी मैं क्या करूँगा, डिलीट मतलब ये परमानेंटली चले जाने वाली है। तो उसके लिए रास्ता है पहले गेटवे ऑफ टैली, उसके बाद अल्टर F3, और अल्टर F3 की का जैसे ही हम यूज़ करेंगे, स्क्रीन पर नजर रखिए क्या होता है। देखिए अल्टर F3 से कंपनी इन्फो में आ गए और वहाँ पे एक ऑप्शन होता है अल्टर। अब याद कीजिए दोस्तों, कीबोर्ड जब मैं आपको समझा रहा था तब मैंने इसका जिक्र किया था आप लोगों के सामने कि एक की होती है कीबोर्ड पे अल्टर और एक ऑप्शन होता है टैली के अंदर अल्टर। ये टैली का अल्टर ऑप्शन याद है ना, मैंने वो दर्जी वाला एग्जाम्पल दिया था कि अगर आपको अपने कपड़े अल्टर करवाने हैं यानी उसका साइज चेंज करना है, उसमें बदलाव करना है, तो आप दर्जी के पास जाके कपड़े छोटे बड़े करवा सकते हो, तो उसको अल्टर कहते हैं। वैसी हमको अगर हमारी कंपनी में कोई परिवर्तन करना है, कोई चेंज करना है, तो हम भी इस अल्टर ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं आपको नाम चेंज करके बताता हूँ। एंटर से अल्टर ऑप्शन में गए और एक बार एंटर किया और आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे नाम क्या है, अमित साहू सर ccci। चलिए इस नाम को बदलते हैं, कंप्लीट commerce कोचिंग इंस्टीट्यूट। तो हमने यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट का नाम डाल दिया, complete commerce coaching institute. Enter किया तो जैसे ही एंटर किया आप देख रहे हैं यहाँ पे भी नाम चेंज हो गया मेलिंग नेम में। अब इस डेटा को सेव करने के लिए control A, A for accept और एस्केप किया तो आप देख रहे हैं अब ये फाइल जो अब तक अमित साहू सर ccci के नाम से आपको दिख रही थी, अब ये दिख रही है कंप्लीट commerce कोचिंग इंस्टीट्यूट के नाम से। ये देखिए कंप्लीट commerce कोचिंग इंस्टीट्यूट के नाम से ये आपको दिखाई दे रही है। तो आप देख रहे हैं इस तरह से हमने क्या किया, नाम चेंज कर दिया। तो अल्टर ऑप्शन में जाके बदलाव किए जा सकते हैं, चेंजेस किए जा सकते हैं, और इसी अल्टर ऑप्शन में जाके आप अपनी कंपनी को डिलीट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एंटर किया और एक बार फिर से एंटर किया और अल्टर डी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए टैली में जो शॉर्टकट की हम यूज़ करते हैं वो है अल्टर डी। तो मैं जैसे ही अल्टर डी इस की को यूज़ करूँगा, ये फाइल डिलीट हो जाएंगी, हमारे पास से ये फाइल चली जाएंगी। तो ये दोस्तों मैंने अल्टर डी किया। अब उसने मुझसे पूछा कि यस और नो, अगर मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ तो यस, अदरवाइज नो। और टैली में यस के लिए वाई प्रेस करना और नो के लिए एन प्रेस करना। अगर आप किसी ऑप्शन को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो वाई, और अगर एग्जीक्यूट नहीं करना चाहते तो नो, या फिर एंटर बटन दबा दीजिए, उससे भी एग्जीक्यूशन हो जाएगा। तो ये एंटर किया, उसने और एक बार वार्निंग दी कि क्या आप वाकई में डिलीट करना चाहते हो, तो मैंने कहा यस, वाई प्रेस कर दिया। देखिए कंपनी गायब। एफ वन से शुरू होती है, लेकिन शुरू तो तब होती थी ना जब मैं शट करता था। मैंने शट कहाँ किया, मैंने तो डिलीट ही कर दिया। मतलब अब वो मेरे डेटाबेस में कंप्लीट commerce कोचिंग इंस्टीट्यूट नाम की तो कोई कंपनी है ही नहीं। तो दोस्तों इस तरह से इस लेक्चर में हमने ये सीखा कि टैली में कंपनी कैसे क्रिएट की जाए, हमने ये सीखा कंपनी को कैसे सेव किया जाए। दोस्तों हमने ये भी सीखा कि कंपनी कैसे शट की जाए, हमने ये सीखा कंपनी कैसे ओपन की जाए, और दोस्तों हमने ये भी सीखा कि कंपनी कैसे डिलीट की जाए। एक बार मैं शॉर्टकट कीज भी रिपीट कर देता हूँ। टैली के अंदर जाने के लिए अल्टर डब्ल्यू, अल्टर आई, उसके बाद कंपनी इन्फो मेनू में जाने के लिए अल्टर एफ थ्री, डेटा सेव करने के लिए कंट्रोल ए, कंपनी बंद करने के लिए अल्टर एफ वन, कंपनी शुरू करने के लिए एफ वन और कंपनी को डिलीट करने के लिए अल्टर डी। तो I hope दोस्तों, मैं ये आशा करता हूँ कि आप लोगों को इस लेक्चर के बाद यह समझ आ गया होगा कि टैली की बेसिक शॉर्टकट कीज क्या है और कंपनी क्रिएशन की पूरी प्रक्रिया क्या है।
दोस्तों, अगले लेक्चर में हम जब दोबारा मिलेंगे तो हम इस बात पे डिस्कशन करेंगे कि हमने जो एक हिस्सा यहाँ पे छोड़ दिया है सिक्योरिटी कंट्रोल पासवर्ड वाला हिस्सा, तो उसमें हम ये सीखेंगे कि टैली में पासवर्ड कैसे डाला जाए और जो टैली की फाइलें डिलीट हो जाती है उनको रिकवर करने के लिए उनका बैकअप कैसे लिया जाए। तो अगला सेशन दोस्तों हमारा प्रैक्टिकल सेशन रहेगा, जिसमें हम ये देखेंगे कि कंपनी में पासवर्ड कैसे डाला जाए और कंपनियों का बैकअप कैसे लिया जाए। तब तक के लिए आप लोगों का शुक्रिया दोस्तों। इसी तरह रेगुलर क्लास अटेंड करते रहिए और अगर आप यूट्यूब या हमारी वेबसाइट के माध्यम से हमसे जुड़े हैं या आपने कोई सीडी वगैरह परचेस की है तो आप उसके माध्यम से भी हमारे लेक्चर देखते रहिए। मैं आपको आशान्वित करता हूँ कि आप धीरे-धीरे एक-एक कदम बढ़ाते-बढ़ाते, हंसते खेलते, बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ टैली सॉफ्टवेयर को ऑपरेट करना सीख जाएंगे। तो अगले लेक्चर तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे। Thank you, bye.